हेलो दोस्तों, welcome to iQ Plus Academy. आशा करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। तो दोस्तों, तो जैसा कि आपको पता है कि हम लोग BSSC CGL के question bank को करा रहे हैं, तो ठीक वैसे ही आज की इस वीडियो में हम लोग साइंस के क्वेश्चन को देखेंगे दोस्तों, उसको अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट। ये रहा अपना पहला क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पे पूछ रहा है क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू वायरस है जिसे एवियन फ्लू वायरस भी कहा जाता है। तो दोस्तों इसके ऑप्शन को देख लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम लोग इसके आंसर को बताएंगे। देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन है अपना पहला वो है H five N one, H one N five, N five H one, N one H five. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एच फाइव एन वन। जी हाँ दोस्तों, एच फाइव एन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि क्या एक्चुअली ये है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये एक इन्फ्लुएंजा वायरस का एक सब टाइप है दोस्तों, उप उप प्रकार है दोस्तों, है ना। तो जिसे हम लोग एवियन फ्लू वायरस भी कहते हैं, है ना। तो ये एक्चुअली होता है क्या है कि ये जो बर्ड फ्लू होता है ना, वो जो पंछियों से फैलता है रोग, तो उसी का एक कारक है दोस्तों। तो ये हमें जानकारी होनी चाहिए, ये एक्चुअली बर्ड से ही फैलता है, जो कि हमें पता है, है ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। मोबाइल सिम कार्ड में सिम का अर्थ क्या है। देखिए बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है दोस्तों। मैं चाहूँगा कि इस क्वेश्चन का आंसर पहले आप हमें बताएं, फिर वीडियो के अंत में मैं आपको जरूर इसका आंसर बताने वाला हूँ डेफिनेटली, है ना, क्योंकि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा भारी पिंड रात्रि में आकाश में सबसे अधिक चमकता है। दोस्तों रात्रि में या फिर सकाले में, मतलब सुबह में या शाम को कौन चमकता है, कौन सा ऐसा पिंड है जो चमकता है। तो ऑप्शन पहले देख लेते हैं, क्योंकि ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारे आंसर देने होंगे हमें। तो देखते हैं, जो अपना पहला ऑप्शन है वो है बृहस्पति, दूसरा है शनि, मंगल, शुक्र। आपको पता ही होगा एक्चुअली कि ये कौन सा ऐसा पिंड है जो आपको चमकता है। तो जैसा कि आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे होंगे, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, शुक्र ग्रह, जो कि हमें पता है, इसको हम लोग सुबह का तारा और शाम का तारा के नाम से भी जानते हैं दोस्तों, जो कि आपका सुबह जब सूर्य निकलता है उस समय भी ये चमकता है, और फिर आपका जब सन सेट होता है उस समय भी ये चमकता है दोस्तों। तो हमें ये चीज़ें पता हैं। चलिए, और ये पृथ्वी जो तीन नंबर पे है उसके जस्ट पहले ये पड़ता है, अगर सूर्य से देखा जाए तो ये दो नंबर पे पड़ता है नज़दीकी में, है ना। जैसे कि पहला मरकरी होता है और दूसरा शुक्र ही है, और ये सबसे गर्म ग्रह भी होता है दोस्तों, जैसा कि हमें पता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। समुद्री शीतल पवन बहती है। देखिए दोस्तों, समुद्री शीतल पवन जो बहती है वो कैसे बहती है, इसका क्या मतलब फ्लुएंट है। अगर हम लोग बात करें अगर किसी भी पवन को कि कैसे वो फ्लो करता है, तो हमें पता है दोस्तों इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, वो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ फ्लो होता है दोस्तों। चाहे हवा, अगर मान लो कि जैसे हवा बह रही होती है तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर भाग रही होती है, उसी को हम लोग फ्लो कहते हैं एयर का, है ना। तो वही कॉन्सेप्ट रहेगा, सीधी बात है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम लोग ऑप्शंस को देखें तो उसमें आपका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, दिन में भूमि से समुद्र की ओर जाती है ना, इसी को समुद्र शीतल पवन कहते हैं ना, जो बहती है एक्चुअली। तो इसका हो जाएगा राइट आंसर ए। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है, यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाए तो घड़ी होगी क्या? ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें आंसर लगाने होंगे दोस्तों। तो यहाँ पे ऑप्शन ए कह रहा है सुस्त, तेज, पृथ्वी के समान वाग समान समय देगी। फिर आपका नेक्स्ट ऑप्शन कह रहा है कार्य करना बंद कर देगी। एक्चुअली यहाँ हो क्या रहा है, देखिए अगर हम लोग एक घड़ी लिए हुए हैं, वो पेंडुलम वाली घड़ी है, तो क्या होगा, क्या वो अगर पृथ्वी पे टाइम बता रही है तो क्या चंद्रमा पे जाने के बाद वो बंद हो जाएगी क्या? तो ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। तो इसका ऑप्शन ये जो डी है वो वैसे ही एलिमिनेट हो जा रहा है। फिर नेक्स्ट ऑप्शन को देखते हैं, सी क्या कह रहा है, पृथ्वी के समान समय देगी। क्या ऐसा कुछ है क्या? क्योंकि यहाँ पे ग्रेविटी का बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। वहाँ पे ग्रेविटी जो होता है दोस्तों वो होता है वन सिक्स्थ, है ना, आपको पता ही होगा कि वन सिक्स्थ होता है ग्रेविटी चंद्रमा पे पृथ्वी के कंपेरेटिवली, है ना। तो वहाँ पे क्या होगा, जो यहाँ पे देखो अब ग्रेविटी के अकॉर्डिंग हम लोग देखें तो यहाँ पे तेज होने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, है ना, सुस्त हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर पता चल गया। चलिए ऐसे ही हम लोग एलिमिनेशन मेथड से भी करके हम लोग ऑप्शंस को ढूंढ सकते हैं ना, अगर कुछ चीज़ें ना पता हो तो भी। चलिए दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है, जब प्रकाश की तरंगे वायु से कांच में होकर गुजरती है तब कौन से परिवर्तित प्रभावित होते हैं, परिवर्त प्रभावित होते हैं, मतलब क्या क्या चेंजेस आते हैं जब अगर कोई भी पर, लाइट प्रकाश अगर वायु से कांच में इन करती है तो। तो देखिए दोस्तों आपको तो पता ही है कि चाहे लाइट किसी भी माध्यम में ट्रैवल करे, किसी भी जगह पे ट्रैवल करे, उसका एक ऐसा फैक्टर होता है जो कभी भी चेंज हो ही नहीं सकता है दोस्तों। और वो क्या है आपको पता ही होना चाहिए, और वो है दोस्तों आवृत्ति। आवृत्ति आपको पता है ये कभी भी चेंज नहीं होता है दोस्तों। तो देखिए ये तीनों ऑप्शंस में लगातार आवृत्ति दिए हुए हैं, तो इस तीनों को ऑप्शंस को हम लोग एलिमिनेट कर देंगे और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन डी, जैसा कि हमें पता है। चलिए तो ऐसे हम लोग ईजिली अगर एक हमें पता है तो दूसरे को एलिमिनेट कर सकते हैं ना, ये बहुत ईजी है। चलिए नेक्स्ट हम लोग को देख लेते हैं। देखिए अपना नेक्स्ट जो क्वेश्चन कह रहा है वो क्या कह रहा है, एक पिंड कुल दूरी का आधा भाग we one से ट्रैवल करता है, यात्रा करता है, और शेष आधा भाग we to से ट्रैवल करता है, तो उस पिंड का औसत वेग क्या होगा। देखिए दोस्तों औसत वेग एक्चुअली होता क्या है, कुल तय दूरी अपन कुल लगा समय, जो टोटल समय लगता है उसको डिवाइड करना है किससे, जो भी टोटल डिस्टेंस है उससे। तो टोटल डिस्टेंस क्या है उसको मल्टीप्लाई करना है two V one V two, है ना, और उसके बाद जो टोटल समय लगता है उसको क्या करा है, डिवाइड कर दिया है ना। तो वो थोड़ा सा न्यूमेरिकल पार्ट है, थोड़ा सा आप डिवाइड भी अगर करके ऐसे कैलकुलेट करोगे तो वो आ जाएगा इजली, है ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं, जैसे हमें इसको याद ही कर ले तो ज़्यादा ईजी होगा क्योंकि ये डायरेक्टली है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है, एक्स किरणों का उपयोग क्रिस्टल संरचना के अध्ययन के लिए किया जाता है। क्यों भाई एक्स किरणों का उपयोग क्यों किया जाता है क्रिस्टल संरचना के अध्ययन में? तो इसका ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हम लोग आंसर देख लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि हमें थोड़ा सा जान लेना चाहिए एक्सरे क्या होता है दोस्तों? तो एक्सरे का उपयोग एक्चुअली होता है क्या है, क्रिस्टल संरचना के अध्ययन के लिए किया जाता है दोस्तों, एक्स किरणों का उपयोग, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, जो एक्स किरण होती है उसका जो तरंग दैर्ध्य होता है ना दोस्तों, इसका जो तरंग दैर्ध्य होता है वो क्रिस्टल के जो भी अंतर परमाणु की दूरी होती है ना उसके रिजल्ट का जो कोटि होती है ना उसके समान होता है, उसके इक्वल होता है दोस्तों। तो ये हमें इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ऑप्शन इसका बी हो जाएगा दोस्तों, है ना। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि इसका जो कोटि है वो समान होता है, जो रिजल्ट का कोटि है ना, तो इसका जो आंसर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, मनुष्य के नेत्र के रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है। देखिए दोस्तों मुझे नहीं लगता कि इस क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं पता होगा, है ना। तो देखिए दोस्तों जो रेटिना पे अपने जो हम लोग का जो आंख होता है उसके रेटिना पे कैसा कोई भी इमेज बनता है दोस्तों, तो आपको पता होगा क्योंकि वहाँ पे जो इमेज बनता है वो वास्तविक बनता है और उल्टा भी बनता है दोस्तों, उल्टा, है ना। तो ये चीज़ें हमें पता होना चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन डी, है ना, वास्तविक एवं उल्टा, है ना। चलिए तो मुझे लगता है कि ये चीज़ें होगी होगी आपकी। अब मैं बात करूँ आपसे कि जो मनुष्य का, जो सामान्य मनुष्य का जो न्यूनतम दूरी होता है जहाँ तक वस्तुओं को ईजिली देखा जा सकता है वो कितना होता है दोस्तों, तो वो होता है आपका 25 सेंटीमीटर, है ना, ध्यान रखनी है, 25 सेंटीमीटर होता है न्यूनतम। अगर मैं बात करूं आपसे मैक्सिमम डिस्टेंस कितना होता है दोस्तों, तो मैक्सिमम डिस्टेंस जो होता है ना वो इन्फानाइट होता है दोस्तों। कितना होता है? इन्फानाइट। दिखता है कितना ईजिली, है ना, कोई स्टार दिखता है क्योंकि उसका डिस्टेंस कितना ही हमें पता नहीं होता, फिर भी हमें दिख रहा होता है ना। तो ये एक्चुअली हम लोग एक एग्जाम्पल वैसे देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, सीमेंट के ग्राइंडिंग प्रक्रम के अंतर्गत जो क्लिकर चूर्ण में जिप्सम मिलाने का उद्देश्य है, क्या है दोस्तों? जिप्सम क्यों मिलाया जाता है सीमेंट में? सीमेंट की जब ग्राइंडिंग हो रही होती है उसमें उसकी प्रोसेस में जिप्सम क्यों मिलाया जाता है दोस्तों? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो जिप्सम मिलाया जाता है ना वो एक्चुअली क्यों मिलाया जाता है, तो वो मिलाया जाता है एक्चुअली उसको कठोर करने के लिए। बहुत जल्दी वो पकड़ लेता है किसी चीज़ को और हार्ड हो जाता है, जम जाता है दोस्तों। तो इसी वजह से जिप्सम का यूज़ किया जाता है दोस्तों, है ना। तो ये एक्चुअली क्या करता है, जो भी उसकी सेटिंग्स होती है ना, और दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है ये bpsc का भी पूछा हुआ क्वेश्चन है ना, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ क्वेश्चन क्या हो रहा है, एक एग्जाम से दूसरे एग्जाम में क्वेश्चन उठ के आ रहे हैं, तो ये चीज़ें ध्यान रखने की। ये एग्जाम का अगर क्वेश्चन है CGL1 का अगर मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ तो ये चांसेस है, बहुत अधिक चांसेस है कि ये क्वेश्चन आपके bpsc का जो सड़सठवां जो फिर से एग्जाम होने वाला है, री एग्जाम होने वाला है, या अड़सठवां एग्जाम होने वाला है उसमें भी आ जाए, या फिर और भी बहुत सारे ऐसे एग्जाम है जिसमें ये क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि साइंस के क्वेश्चन रिपीट होते हैं दोस्तों, तो ये आपको ध्यान रखना है ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव क्या है? मुख्य अवयव क्या है दोस्तों? तो मैं आपको बता दूं जो प्राकृतिक गैसों का मुख्य अवयव है तो उसमें आपका देखो ऐसे तो बहुत सारे गैसेस होती हैं, लेकिन जो एक मेजर रोल प्ले करता है ना, बहुत ज़्यादा अमाउंट में होता है, वो होता है आपका मीथेन। आपको पता होना चाहिए, है ना, और मुझे लगता है कि आपको पता भी होगा मीथेन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और मैं आपको बता दूं कि ये भी क्वेश्चन bpsc का ही पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि एग्जाम में bpsc का आया हुआ है, तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। और बाकी जो गैसेस होती है वो थोड़ा सा होती हैं, लेकिन जैसे कि आपका हो गया हाइड्रोजन, कार्बन, ये सब होती हैं, लेकिन ये थोड़ा सा कम अमाउंट में होती है। तो जहाँ पे मेजर रोल प्ले करता है वो मीथेन ही होता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन को। पौधे में क्लोरोफिल बनाने के लिए कौन सा तत्व सहायक होता है? दोस्तों आपको पता है पौधे में जो क्लोरोफिल बनता है वो क्या होता है? क्लोरोफिल एक्चुअली में एक पिगमेंट होता है जो रिस्पॉन्सिबल होता है उसके कलर को लेकर। पौधे में जो ग्रीन कलर होता है ना दोस्तों, उसके लिए जो एक पिगमेंट चाहिए होता है वो एक पिगमेंट होता है क्लोरोफिल। एक्चुअली ये कोई कलर नहीं होता। और ये पिगमेंट क्या करता है, एक प्रोसेस करता है, एक केमिकल प्रोसेस करता है, जिसके वजह से पौधे का रंग ग्रीन होता है दोस्तों, हरा होता है दोस्तों। और इसमें सबसे बड़ा जो सहायक होता है ना, जो तत्व होते हैं, एलिमेंट होते हैं, वो होता है आपका मैग्नीशियम दोस्तों। आप मुझ आपको पता होना चाहिए इसमें मैग्नीशियम सबसे ज़्यादा रोल प्ले करता है ना, बाकी सब और भी हैं लेकिन मैग्नीशियम सबसे बड़ा रोल प्ले करता है क्योंकि ये ज़्यादा अमाउंट में होता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन को देख लेते हैं। वह ताप जिस पर सेंटीग्रेड तथा फ़ारेनहाइट थर्मोमीटर की रीडिंग एक समान होती है। तो दोस्तों देखिए ये क्वेश्चन आपका bpsc का क्वेश्चन है दोस्तों, अच्छे से देख लीजिए। किस तापमान पे, किस टेम्परेचर पे सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट का जो टेम्परेचर होता है ना, दोनों एक समान होता है किस रीडिंग पे। तो मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा दोस्तों, माइनस में चालीस डिग्री पे, है ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, ये क्या कह रहा है कि निम्न में से कौन सा पदार्थ नाभिकीय रिएक्टर में मंदक का काम करता है। मंदक का काम कौन सा ऐसा पदार्थ है जो नाभिकीय रिएक्टर में करता है दोस्तों? तो अपने ऑप्शन देख लेते हैं। ओजोन है, भारी हाइड्रोजन है, भारी जल है, फिर आपका हाइड्रोजन पेरोक्साइड है। दोस्तों मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारी जल, जिसको हम लोग ड्यूटेरियम ऑक्साइड भी कहते हैं ना। और ये भी क्वेश्चन दोस्तों bpsc में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान रखना। देखिए यहाँ क्वेश्चन मैक्सिमम देख रहे हो, मैं बोल रहा हूँ कि bpsc में पूछा हुआ क्वेश्चन, bpsc में पूछा हुआ क्वेश्चन है। जी हाँ दोस्तों, ये सारे के सारे क्वेश्चन bpsc में पूछे हुए क्वेश्चन है, जो कि आपका सीजीएल का कौन सा दो हज़ार ग्यारह का क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए ये दो हज़ार ग्यारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है सीजीएल का, और वही क्वेश्चन आपके bpsc में भी पूछे हुए क्वेश्चन है। तो bpsc का क्वेश्चन सीजीएल में और सीजीएल का क्वेश्चन bpsc में। एक्चुअली हो क्या है, यहाँ पे हो रहा है कि क्वेश्चन एक दूसरे से रिपीट हो रहा है ना। तो ये चीज़ें हमें भी ध्यान रखनी है कि एक एग्जाम के लिए हमें बहुत सारे एग्जाम के क्वेश्चन को देखना होता है दोस्तों। चलिए, क्योंकि क्वेश्चन थोड़ी बदल जाते हैं, क्वेश्चन तो वही होते हैं ना।
चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। और इसके अलावा हमें थ्योरी को तो बहुत ही अच्छे से देखना चाहिए, क्योंकि देखिए एग्जाम तो एग्जाम होता है ना, कहीं से भी कभी भी क्वेश्चन थोड़ा सा इधर उधर क्रिएटिव ले सकता है। तो अगर हम लोग के पास थ्योरी रहेगा तो कॉन्सेप्ट रहेगा, कॉन्सेप्ट रहेगा तो हम लोग ईजिली किसी भी क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे दोस्तों। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन को देख लेते हैं। दोस्तों अपना जो अगला क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद क्या है। प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद क्या है, मतलब सबसे लास्ट में क्या प्रोडक्ट आता है। तो दोस्तों इसको हम लोगों को देखने के लिए सबसे पहले देखना होगा इसके रिएक्शन को, कि जो प्रकाश संश्लेषण होता है, फोटोसिंथेसिस होता है, वो कैसे होता है एक्चुअली, है ना। तो चलिए दोस्तों उसको देख लेते हैं। जैसा कि हमें पता है ये एक्चुअली कोई भी पौधा क्या लेता है, तो वो एक्चुअली लेता है सी ओ टू, है ना, फिर आपका जल लेता है ना, एच टू ओ, तो ये सिक्स सिक्स हो जाएगा, है ना। और ये देता क्या है, देखिए ये दोनों तो हो गए इसके जो ये लेता है कोई भी पौधा, है ना। अब ये देता क्या है, तो हमें देता है ओ टू, जैसा कि हमें पता है, है ना, तो ये सिक्स के ही एथी में आएगा देखो। और फिर आपका क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट, जिसको हम लोग ग्लूकोज बोलते हैं, है ना, फूड, खाना, क्योंकि पौधे से ही तो हमें खाना मिलता है ना, तो वो हो जाएगा आपका C six H twelve O six, ध्यान रहेगा ना। देखो अब देखो यहाँ पे एक तो जल हो गया जो मिलता है, और दूसरा हो गया कार्बोहाइड्रेट। तो हम लोग इसका फाइनल जो प्रोडक्ट होगा, अंतिम उत्पाद होगा, इसमें बोल सकते हैं ना कि इसका कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा दोस्तों, बोल सकते हैं ना कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा। चलिए तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा। लेकिन देखो इसके अकॉर्डिंग मैं बात करूं, अगर एक बार ये क्वेश्चन bpsc में पूछा हुआ था तो वहाँ पे ऑप्शन इसको ऑक्सीजन बोला हुआ था, उसने ऑक्सीजन को दिया हुआ था। लेकिन देखो ऑक्सीजन के साथ साथ कार्बोहाइड्रेट भी है, तो मुझे लगता है कि ऑप्शन आपका दोनों होंगे। तो ऑप्शन यहाँ के ई का तो ऑप्शन का कोई चांस ही नहीं है, तो आप यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट पे जा सकते हो फाइनली, क्योंकि ये फाइनल प्रोडक्ट है, है ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं क्वेश्चन पे। अपना नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, एस्बेस्टस के कारण होने वाले प्रमुख रोग हैं कौन से। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मेसोथेलियोमा, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, जो कि ऑप्शन ए है। चलिए इसके बारे में कुछ हम लोग जानते हैं दोस्तों। तो मेसोथेलियोमा जो होता है ना एक्चुअली ये एक दुर्लभ प्रकार का कैंसर है, जो शरीर के इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं ना, इसको जो ढक कर रखता है, एक परत होता है, एक आपका सिक्योरिटी मतलब सुरक्षात्मक परत जो होती है ना, वो मेसोथेलिमिया से उत्पन्न होता है, है ना। और यह बीमारी सामान्यतः आपको एस्बेस्टस के कारण ही संपर्क से होती है, है ना, जो कि आपका एस्बेस्टस आपको पता है, उसी के टच में आप मैं अगर बहुत ज़्यादा समय तक रहोगे तो वहाँ से ये चीज़ें उत्पन्न होती है ना, तो हमें ये ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। इंसुलिन उत्पादित होता है। अब देखिए इंसुलिन उत्पादित होता है दोस्तों कहाँ से, तो यहाँ पे जो ऑप्शन है उसको हम लोग देख लेते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा आपका पैनक्रियाज, अग्न्याशय द्वारा, क्योंकि हमें पता है ये चीज़ें कि इंसुलिन जो होता है वो एक प्रोटीन होता है दोस्तों, है ना।
और ये अग्नाशय द्वारा क्या होता है, उत्पादित होता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मनुष्य के शरीर में पैरों की हड्डियां हैं। मनुष्य के शरीर में पैरों की हड्डियां हैं। तो दोस्तों जो इसका राइट आंसर होगा, जैसा कि हमें पता है फैबुला और टिबिया जो कि है पैरों की हड्डियां होती हैं, है ना, हमें पता है। और अगर हम बात कर ले कि पैरों में टोटल हड्डियां कितनी होती है दोस्तों, तो वो होती है 26, जैसा कि हमें पता है, है ना। और देखिए दोस्तों ये भी क्वेश्चन जो है वो bpsc का पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो ध्यान रखिएगा, है ना। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे जो bpsc में रिपीट हुए क्वेश्चन हुए हैं, तो ध्यान रखना है बहुत ही अच्छे से केयरफुली, है ना। आपका यहाँ पे वन इन टू हो जा रहा है, टू इन वन हो जा रहा है, देख रहे हो वहाँ पे एक एग्जाम को क्वेश्चन को देख रहे हो आप, यहाँ पे bpsc का एग्जाम के लिए भी आपका प्रिपरेशन हो जा रहा है यहाँ से, तो बहुत ही अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, विटामिन ए की कमी के कारण होता है। अब दोस्तों विटामिन ए की कमी के कारण होता है, मैं बता दूं ये क्वेश्चन इतना बार इतने सारे एग्जामों में पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों कि इस क्वेश्चन को आप एक बार देख लोगे तो मतलब जितना भी आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखोगे ना जहाँ पे साइंस सिलेबस होता है तो वहाँ पे आपको ये क्वेश्चन जरूर मिल जाएगा, कहीं ना कहीं जरूर मिल जाएगा किसी कोने में। तो मुझे लगता है कि इसका आंसर आपको भी पता ही होना चाहिए। चलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन इसका C, night blindness. Vitamin A की कमी के कारण नाइट ब्लाइंडनेस होता है। थोड़ा इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं डीपली। देखिए इसका जो रासायनिक नाम होता है ना दोस्तों विटामिन ए का, वो होता है रेटिनॉल। आपको याद रखने हैं, क्या होता है, रेटिनॉल, रेटिनॉल होता है दोस्तों, है ना, याद रखनी है। रेटिनॉल इसका रासायनिक नाम होता है और ये वसा में घुलनशील होता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए, है ना। और ये जो पौधे से मिलता है ना वो बीटा कैरोटीन होता है दोस्तों, बीटा कैरोटीन से ये मिलता है दोस्तों, है ना, जो हमें पता होना चाहिए। और पता ही है आपको शरीर में नाइट ब्लाइंडनेस की कमी होती है विटामिन ए के कारण। चलिए नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन को। चलिए नेक्स्ट अपना क्वेश्चन क्या कह रहा है, वायु का वेग संबंधित है। वायु का जो वेग है वो किस चीज से संबंधित है दोस्तों? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका दाब प्रवणता, है ना, दाब प्रवणता, क्योंकि यहाँ पे जो प्रेशर होता है ना वही सबसे बड़ा रोल प्ले करता है जो वायु का फ्लो होता है उसमें, है ना, क्योंकि हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ एयर का फ्लो होता है जैसा कि हमें पता है। तो अगर हमें ये पता है तो इससे हम लोग जान सकते हैं कि दाब ही सबसे बड़ा कारक होता है वायु के वेग को, है ना, बढ़ाने या घटाने को लेकर। अगर प्रेशर कम होगा तो वायु का जो वेग होगा वो कम हो जाएगा, अगर प्रेशर हाई होगा तो वायु का वेग जो होगा ज़्यादा हो जाएगा। प्रेशर डिफरेंस एक्चुअली, है ना, प्रेशर डिफरेंस अगर ज़्यादा होगा तो ऑफकोर्स आपका वायु का गति तेज हो जाएगा, लेकिन अगर कम होगा प्रेशर डिफरेंस तो कम हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं। मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है। मानव शरीर में रक्तचाप नियंत्रित होता है कैसे दोस्तों? अधिवृक्क ग्रंथि से, है ना। मानव शरीर का जो रक्तचाप होता है उसको कंट्रोल कैसे किया जाता है? अधिवृक्क ग्रंथि से किया जाता है। चलिए दोस्तों इस पर थोड़ा सा हम लोग बात कर लेते हैं रक्तचाप पे। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर कोई एक हेल्दी पर्सन है तो उसके अंदर जो रक्तचाप होगा, रक्तदाब होगा, वो क्या होता है दोस्तों, इसका जो एक वैल्यू होता है, एक स्टैंडर्ड वैल्यू होता है, वो होता है वन ट्वेंटी अपॉन एट्टी होता है दोस्तों। आपको पता ही होगा एम एम एच जी में लिखा जाता है, इसका यूनिट होता है ना, तो ध्यान रखनी है दोस्तों, one twenty upon eighty M M H G होता है, ध्यान रखिएगा। अब देखिए ये हो गया हाई, ये हो गया लो, मतलब 120 और 80 के बीच में होना चाहिए, है ना, इसके ना ऊपर ना नीचे। अगर 120 के ऊपर जा रहे हो तो आपका हाई प्रेशर हो जा रहा है, ब्लड प्रेशर हाई हो जा रहा है, 80 के नीचे जा रहे हो तो आपका प्रेशर लो हो जा रहा है। तो ये चीज़ें हैं ना दोस्तों, ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कह रहा है कंप्यूटर में वायरस संबंधित है। कंप्यूटर में वायरस संबंधित है, जैसा कि हमें पता है दोस्तों, ऑप्शन देख के इसको इजीली हम लोग बता पाएंगे। धूल कणों से, क्या वायरस जो होता है कंप्यूटर में वो धूल कण से होता है क्या? उस पर मिट्टी लग गई, धूल चल, चल गया तो वायरस हो जाएगा क्या? तो ऐसा कुछ भी नहीं है, एकदम फनी है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हार्डवेयर से, ऐसा कुछ होता है क्या? हमें पता है जो वायरस होता है एक्चुअली क्या होता है, वो एक प्रोग्राम ही होता है जो क्या करता है अंदर के इंटरनल जो भी चीज़ें होती है उस सिस्टम को क्या करता है वो एकदम स्लो डाउन कर देता है, उसको जो उसका जो भी फंक्शन होता है उसको काम करना बंद कर देता है, जो भी उसका सॉफ्टवेयर वाला फंक्शन होता है ना। तो ये चीज़ें हमें ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अधातुएं सामान्यतः विद्युत की कुचालक होती है परंतु ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है, क्यों भाई? दोस्तों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। जी हाँ दोस्तों, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें जो इलेक्ट्रॉन होता है ना, ये आपस में बहुत ही मतलब स्ट्रांगली बॉन्ड होता है इसका इलेक्ट्रॉन, है ना, बहुत ही हार्डली क्या होता है, बंधे हुए होते हैं, तो इसीलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों, ग्रेफाइट में, है ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं। वातावरण में सर्वाधिक प्रचुर गैस है, सबसे ज़्यादा वातावरण में, अपने इन्वायरमेंट में, अपने एटमॉस्फेयर में सबसे ज़्यादा गैस कौन सी है दोस्तों? तो मुझे लगता है ऑप्शन देखिए आपको आंसर पता हो गया होगा, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा दोस्तों। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन ए, नाइट्रोजन। जी हाँ दोस्तों, ये 78% के ऑलमोस्ट होता है ना, ऑलमोस्ट 78% के लगभग एटमॉस्फेयर में पाया जाता है। उसके बाद आपका ऑक्सीजन होता है 20% के लगभग, फिर बाकी सब चीज़ें जो होती है 1% में आ जाती हैं, जो भी गैसेस होती है ना, ध्यान करना है। तो आगे की इस वीडियो में हम लोग सी जी एल टू के क्वेश्चन को लाएंगे दोस्तों और उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे बहुत ही एकदम डीपली। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।